नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत Olympic Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, तीन से चार दिन के बाद में ये वीडियो आ रहा है, तो पहली बात तो मैं आपसे क्षमा चाहूँगा कि रेगुलरिटी नहीं बन पा रही है। किन्हीं कारणवश, क्योंकि ये कंटेंट तैयार करने में वक्त लगता है, वीडियो को रिकॉर्ड करने में वक्त लगता है। तो छोटे मोटे वीडियोस तो आ जाते हैं, लेकिन इस कंटेंट को तैयार करके वीडियोस बनाने में काफ़ी वक्त लगता है। इसी के चलते रेगुलरिटी नहीं हो पा रही है। तो आज से कोशिश फिर से मैं कहूँगा कि मैं, हालांकि ये ती-, ये तीन चार बार मैं कह चुका हूँ पहले भी कि रेगुलरिटी करने की कोशिश करूँगा, लेकिन इसीलिए मैं क्षमा मांग रहा हूँ क्योंकि मैं अपनी बातों से मुकर जा रहा हूँ। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, कोशिश करूँगा कि रेगुलरिटी रहे, क्योंकि अभी हमें लगभग पाँच से छः वीडियोस लगभग कवर करने हैं, क्योंकि जैसा जैसा आप, आपका समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे मुझे नए नए कंटेंट मिल रहे हैं। ठीक है, ग्रामीण परिवेश से संबंधित जब मैं पेपर को एनालिसिस करता हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चेक करता हूँ, तो मुझे लगता है कि यार ये टॉपिक, ये क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन है कि जो मैंने अभी तक टॉपिक पढ़ाया है उस टॉपिक में ये क्वेश्चन नहीं था। तो मुझे लगता है कि मुझे लगभग पाँच से छः वीडियोस अभी और लाने पड़ेंगे संपूर्ण ग्रामीण कवर करने में। तो आप लोग निश्चिंत रहें, मैंने आप लोगों भी से बोला है कि ग्रामीण तो मैं इस चैनल पे कंप्लीट करा के ही छोड़ूंगा। अगर कोई भी टॉपिक ए टू जेड में से, जैसे ए टू जेड मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, इस ए टू जेड टॉपिक में से कोई भी अगर टॉपिक छूट रहा है या कोई बिंदु छूट रहा है या कोई, अ, जो, जो भी आपको लग रहा है कि ये टॉपिक सर जी आपसे रह गया है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख देना दोस्तों। ठीक है, अ, तो कमेंट सेक्शन में जब आप लिख देंगे तो मेरी नज़र उस पर जाएगी, तो मैं उस टॉपिक को फिर कवर करने की पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारी बातें समझ गए होंगे और निश्चिंत रहें, कंप्लीट कराऊंगा मैं इस चैनल पर। ठीक है, जिनको नोट्स खरीदना है वो आप लोग बाय भी कर सकते हो, और जो नोट्स मेहनत से तैयार कर रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है, हार्ड कॉपी आपके लिए बेस्ट रहेगी। और अच्छा, बहुत लोग ऐसे भी कर रहे हैं जो जिन्होंने मुझसे नोट्स परचेज़ किया है, वो ऐसा भी बोल रहे हैं कि सर जी मैं आपसे नोट्स परचेज़ करने के बाद में इसका मैं प्रिंट आउट निकालूंगा, ये भी बहुत अच्छी बात है। अब नोट्स लगभग मेरा सौ से डेढ़ सौ पेजेस का है, तो सारे का प्रिंट आउट आप लोग मत निकालना, जो चीज़ें आपको आती है उसका प्रिंट आउट निकाल लेना, जो चीज़ें नहीं आती हैं उसका प्रिंट आउट निकाल लेना, और जिस चीज़ों पर आपका कमांड है उसको रहने देना। कोई क्या ज़रूरत है उस चीज़ का प्रिंट आउट निकालने का, पैसा वेस्ट करने का फालतू का, है ना। तो जिस पे कमांड नहीं है उसका प्रिंट आउट निकाल लेना, बाकी जो जिस पे, जैसे अब ये भारत की जनगणना है, अब ये चीज़ें आप पहले से पढ़ते चले आ रहे हो, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे अच्छे से कवर करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि मुझे क्या करना है, मुझे तो एक एक क्वेश्चन लेके चलना है। अब मैंने पिछले क्लास में उत्तर प्रदेश की जनगणना पढ़ाया था, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं शायद उत्तर प्रदेश की जनगणना में तीन से चार क्वेश्चन छोड़ चुका हूँ। अब उस तीन से चार क्वेश्चन को कवर करने के लिए मैंने यहाँ पे ये देखिए कंटेंट तैयार कर दिया है। शायद अगर उसमें कुछ छूटा होगा तो वो इस कंटेंट में मैं तैयार कर दूंगा। ऐसे ही जो वीडियो आप देख रहे हो, पिछले वीडियोस की मैं बात कर रहा हूँ, बीस वीडियो लगभग अपलोड हो चुके हैं। उन बीस वीडियोज़ में जैसे फसल की अगर मैं बात करूँगा तो उसमें भी जो फसलों का रोग होता है वो, वो टू, वो छूट गया है। इसके बाद में अगर हम राजस्व परिषद की बात करेंगे उसमें अनुभाग छूट गया है। तो आप लोग टेंशन फ्री रहें, जो छूट गया है वो भी मेरे माइंड में है, उसको भी किसी दिन कवर कर लिया जाएगा। उसको चाहे मैं व्हाइट बोर्ड पे पढ़ा दूँ या फिर खुद पीडीएफ बना के आपको दे दिया जाएगा, ठीक।
तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं भारत की जनगणना। इससे पहले जो उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण बिंदु थे उनको मैं आपको रिकॉल कराना चाहता हूँ। ये आपको याद होना चाहिए क्योंकि ये एग्जाम में आने की इसकी संभावना ज़्यादा होती है। थोड़ा सा आपको रिमेनिंग पॉइंट्स जो रह गए थे यूपी में वो भी आप समझ के इसको पढ़ लीजिए। देखिए सर्वाधिक यूपी में जो अनुसूचित जाति वाला जिला है ये है आपका सीतापुर, एंड then Allahabad, फिर हरदोई, फिर आजमगढ़ एंड then Kheri. ठीक है, इलाहाबाद आपको सॉरी सीतापुर आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा एससी आपके सीतापुर में ही मिलते हैं। अगला पॉइंट है सबसे कम कहाँ पे मिलते हैं, सबसे कम अनुसूचित जाति कहाँ पे है, तो ये आपका बागपत में है, श्रावस्ती में है, जीबीएन यानी कि गौतम बुद्ध नगर में है, एंड then Mahoba में। सबसे कम एससी यहीं पे प्राप्त होते हैं, प्राप्त क्या मतलब मिलते हैं। ठीक है, बागपत में सबसे कम एससी हैं। सर्वाधिक एसटी कहाँ पे, मतलब जनजातियाँ जो शेड्यूल ट्राइब्स होती हैं ये कहाँ पे होती हैं, तो ये आपका सोनभद्र में है, and then Ballia, Deoria, Kushinagar, Lalitpur. Okay, and न्यूनतम की अगर हम बात करेंगे तो सबसे कम आपके बागपत में है, यानी कि अगर आप ध्यान देंगे तो ये बागपत दोनों में कॉमन है, एससी में यहाँ पे कम है और एसटी भी यहाँ पे कम है। ठीक है, तो ये बागपत आपका कॉमन हो गया और सीतापुर एससी में ज़्यादा है और सोनभद्र, ध्यान देना दोस्तों दोनों में अंतर है, सीतापुर और सोनभद्र, सीतापुर एससी में और सोनभद्र एसटी में। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट ये है आपका कि उत्तर प्रदेश का भारत में स्थान कौन सा है जनसंख्या के हिसाब से, किस स्थान पे ये आता है। तो ये वैसे भी आपको पता होगा, लेकिन फिर भी आपका ध्यान इधर होना चाहिए कि राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र, ये इस पे आपका ध्यान होना चाहिए, इसके सीक्वेंस में होना चाहिए। नंबर एक पे आपका जो है राजस्थान है और नंबर दो है आपका एमपी और नंबर तीन है आपका महाराष्ट्र और नंबर चार है आपका उत्तर प्रदेश। ठीक है साथियों, क्षमा चाहूँगा, ये आपका जनसंख्या नहीं है, ये आपका क्षेत्रफल के हिसाब से उत्तर प्रदेश भारत में चौथे स्थान पे है। नंबर एक पे आपका राजस्थान, ये सीक्वेंस आपको याद होना बहुत ज़रूरी है, Rajasthan, Madhya Pradesh, Maharashtra and then Uttar Pradesh, ये क्षेत्रफल के हिसाब से है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, ये जब आपको पीडीएफ मिलेगा तो वहाँ पे आप लोग इसको करेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो, जो लोग पीडीएफ बाय करोगे तो वहाँ पे आप इसको चेक कर लेना। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, कुल पुरुष प्रतिशत, वैसे भी जो ये इजी पॉइंट है ये I think PDF में सभी लोग जानेंगे कि हाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इसमें जो मिस्टेक है ये आप लोग वैसे भी गेस कर सकते हो, गलत मत पढ़ लेना दोस्तों। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, कुल प्रतिशत जनसंख्या कितना है, कुल पुरुष प्रतिशत जनसंख्या कितना है उत्तर प्रदेश में, तो कुल पुरुष प्रतिशत जनसंख्या आपका बावन परसेंट है और महिला का अब इसमें सब्ट्रैक्ट कर देंगे हंड्रेड माइनस दिस, तो ये आपका मिल जाएगा forty seven point seven one, यानी कि बावन परसेंट आपके लगभग पुरुष हैं और लगभग सैंतालीस परसेंट महिलाएँ हैं। कुल नगरीय जनसंख्या की अगर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में तो कुल नगरीय जनसंख्या ये बाईस दशमलव सात परसेंट है। ठीक है, नगरीय जनसंख्या मतलब जो नगर में रहती हो, ठीक है, उसकी जनसंख्या पूरे हिसाब से अगर देखा जाएगा तो बाईस दशमलव सात परसेंट है और ग्रामीण जनसंख्या उत्तर प्रदेश में आपका सतहत्तर दशमलव सात तीन परसेंट है। ठीक है, देश में कुल ग्रामीण जनसंख्या कितनी है? अगर हम यूपी की बात करेंगे तो यूपी में दोस्तों आपको सतहत्तर दशमलव सात तीन लगाना है। और देश में कुल ग्रामीण जनसंख्या की अगर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है ये पूरे देश के ग्रामीण जनसंख्या की कितनी है, तो ये आपका अट्ठारह दशमलव छः तीन परसेंट है, यानी कि देश भर में सबसे ज़्यादा ग्रामीण आपके उत्तर प्रदेश में ही रहते हैं। ठीक है, तो फिर से एक बार थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूँगा। कुल पुरुष जनसंख्या बावन, कुल महिला जनसंख्या है सैंतालीस, कुल नगरीय जनसंख्या है उत्तर प्रदेश में बाईस दशमलव सात परसेंट, ग्रामीण जनसंख्या लगभग सतहत्तर है और इसके बाद में देश में टोटल ग्रामीण का योगदान उत्तर प्रदेश से अट्ठारह दशमलव छः तीन परसेंट है। ठीक है, देश में फर्स्ट है। अब पीडीएफ में आपको यहाँ पे थोड़ा सा करेक्ट करना पड़ेगा कि देश में कुल जनसंख्या यूपी के हिसाब से इसको लिखा गया यहाँ पे अठारह दशमलव छः तीन, देश में फर्स्ट है। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, लिंगानुपात अगर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के लिंगानुपात की, तो यहाँ पे एक हज़ार पे नौ सौ सात हैं। ठीक है, एक हज़ार पुरुषों पे नौ सौ सात महिलाएँ हैं, एक हज़ार पुरुषों पे नौ सौ इक्यावन महिलाएँ हैं अनुसूचित जनजाति की, और एक हज़ार पुरुषों पे एक हज़ार बच्चों पे मतलब मेल बच्चा जो है उस पे है नौ सौ दस, नौ सौ दस फीमेल बच्चियाँ, यानी कि ज, ज, जो ज़ीरो से छः वर्ष की हैं वो उनकी बात हो रही है यहाँ पे। ठीक है, तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये अनुसूचित जाति वाला देख लेना दोस्तों, ये अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का ये जो लिंगानुपात है ये आप चेक कर लेना, अगर पेपर थोड़ा लेवल का बनाएगा तो ये पूछ सकता है। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, देश में सर्वाधिक एससी जो हैं आपके ये उत्तर प्रदेश में ही मिलते हैं। देश में सर्वाधिक एससी यानी कि शेड्यूल कास्ट आपका यूपी में ही है। राज्य में कुल एससी परसेंटेज की अगर हम बात करेंगे, मतलब पूरे जनसंख्या का एससी परसेंटेज, एससी परसेंटेज जनसंख्या कितनी है पूरे राज्य में, तो ये आपका बीस दशमलव छः नौ यानी कि लगभग साढ़े बीस परसेंट एस सी पूरे राज्य में मिलते हैं। ठीक, अब हम यहाँ पे अगर हम सबसे ज़्यादा बात करेंगे कि सबसे ज़्यादा एससी परसेंटेज किस ज़िला में है, तो आपका कौशाम्बी ज़िला में सबसे ज़्यादा परसेंटेज है। ध्यान देना दोस्तों, ये परसेंटेज है, ठीक है, ये जनसंख्या नहीं है। एससी का परसेंटेज अलग होता है। अब आपको ये चीज़ें तो ऑब्वियस सी बात है कि किसी जनसंख्या में अगर किसी ज़िले में अगर सौ लोग रह रहे हैं, ठीक है, और किसी ज़िले में अगर दो सौ लोग रह रहे हैं, ठीक। अब इसको मैं समझाऊंगा नहीं दोस्तों, वीडियो मुझे लंबा नहीं करना है क्योंकि एक्सप्लेन करने का मेरा माइंडसेट माइंड यहाँ पे नहीं है। तो अपना जान लीजिए कि यहाँ पे जो परसेंटेज होता है वो आपका कौशाम्बी में सबसे अधिक है, और अगर हम जनसंख्या की बात करेंगे तो वो सीतापुर में सबसे अधिक है। ठीक है, ऐसे ही अगर हम बात करें, जस्ट मैंने यहाँ पे देखिए लिख भी दिया यहाँ पे नीचे, सीतापुर में सबसे अधिक है जनसंख्या के हिसाब से। और दोस्तों अगर हम बात करेंगे एस एस टी परसेंटेज का तो कम है, पॉइंट फाइव सेवन परसेंट है, काफ़ी कम है। पॉइंट है दोस्तों, ये फिफ्टी सेवन मत मान लीजिएगा, ठीक है, पॉइंट फाइव सेवन परसेंटेज है पूरे जनसंख्या का उत्तर प्रदेश में एस टी इतने हैं यहाँ पे, और सोनभद्र में सबसे अधिक है और बागपत में अगेन सबसे कम एस टी है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, तो दोस्तों भारत की जनगणना से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण डेटा हमने उत्तर प्रदेश की जनगणना जब वहाँ पे पढ़ाया था तो उसमें कवर कर लिया था, तो उसकी चर्चा हम यहाँ पे नहीं करेंगे। अगर आप लोग डिटेल चाहते हो, कुछ डेटा एक्स्ट्रा चाहते हो इस क्लास से संबंधित, तो आप यूपी की जनगणना देख लीजिएगा, ठीक है। तो आज हम आगे की बात करेंगे, आगे जो महत्वपूर्ण डेटाज हैं जो वहाँ पर रह गए थे उनको हम यहाँ पे चर्चा में लाएंगे। तो 1801 में स्टार्ट करते हैं दोस्तों। 1801 में सर्वप्रथम जो जनगणना हुई थी ये इंग्लैंड में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? 1801 में। ये समझ लीजिए कितना प्यारा सा डेटा है। 1801 से जनगणना स्टार्ट हुआ था। कहाँ से स्टार्ट हुआ था? तो इंग्लैंड से ही स्टार्ट हुआ था। अब हम बात करेंगे आधुनिक विश्व में सर्वप्रथम व्यक्तिगत रूप से जनगणना का कराने का श्रेय किसको है, यानी कि एक एक व्यक्ति की जनगणना, ठीक है, व्यक्तिगत रूप से उसका डिटेल कहाँ पे लिया गया था पहले, तो ये स्वीडन में लिया गया था। आधुनिक विश्व में सर्वप्रथम व्यक्तिगत रूप से जनगणना, यानी कि उस व्यक्ति का पूरा डिटेल ले गया, लिया गया था, तो वो कहाँ पे लिया गया था? ये स्वीडन में पहली बार लिया गया था। और जब हम बात करेंगे कि एक से लेकर दस साल तक और फिर यहाँ से इसके बाद में अगले दस साल तक जनगणना होगा, यानी कि दस, दस, दस साल के गैप पे जनगणना होगा, तो ये स्टार्ट हुआ था 1970 में। कहाँ से? अमेरिका से। यानी कि जो 10 साल का गैप होता है जनगणना के बीच में, ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था? तो ये अमेरिका से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, जो 2011 का हमारा जनगणना हुआ था उसमें जो शुभंकर था, शुभंकर वो कौन होता है? जैसे जब ओलंपिक गेम वगैरह होता है तो वहाँ पे कोई भालू होता है वो शुभंकर हो जाता है, कोई बिल्ली होता है वो शुभंकर हो जाता है। ऐसे ही जनगणना में भी हमने शुभंकर डिक्लेयर किया था और वो था प्रगणक शिक्षिका, यानी कि इसका मतलब मुझे जहाँ तक लग रहा है शिक्षा देते हुई कोई शिक्षिका, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, हमारा जो आदर्श वाक्य है यह है हमारी जनगणना हमारा भविष्य। ये आदर्श वाक्य रहा है दोस्तों, ये एग्जाम में पूछा गया था आपका, एआरओ के एग्जाम में या फिर आरओ के एग्जाम में पूछा गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप समझ सकते हो कि जब आदर्श वाक्य पूछ लिया है तो शुभंकर भी पूछ सकता है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, 1921 में महाविभाजक काल बोला गया, इसकी संज्ञा दी गई महाविभाजक काल की, क्योंकि नॉर्मल सी बात है कि जनसंख्या जो है वो हमेशा बढ़ती है, डिक्रीजिंग फॉर्म में होती है, 10 है तो 11 हो जाएगी, लेकिन कम नहीं होती है। यानी कि महाविभाजक काल में, यानी कि 1921 में दोस्तों ये डेट आपको याद रहना चाहिए हमेशा। क्या लिखा है मैंने, फिर से आप लोग देख लीजिए आँख खोल के, 1921, ठीक है। ये 1911 नहीं करना है, 1931 नहीं करना है, 1921 आपको याद होना चाहिए। ये महाविभाजक काल रहा है। इसमें क्या हुआ था कि जनगणना घट गई थी। 1900 जब 11 से लेके 21 के बीच में हमने डे-, डेटा देखा तो उसमें 11 से लेके 21 के बीच में जनगणना घट गई थी, यानी कि संख्या घटी थी। अब यहाँ पे देखिए कितनी घटी थी, तो ये 77 लाख की कमी आई थी। कितनी आई थी? 77 लाख की कमी आई थी। दोस्तों पिछले वीडियो में जब मैंने यूपी की बात की थी तो उसमें मेरे मुंह से भूल से निकल गया था कि यूपी की जनसंख्या महाविभाजक, आ, पूरे देश की जनसंख्या महाविभाजक काल में बढ़ गई थी, वो तो मेरे मुंह से निकल गया था, ऐसे निकल गया था, ठीक है। तो उसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। 1921 के बाद में जब महाविभाजक है तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है जनसंख्या घट जाएगी। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, अगला पॉइंट है जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य कितना है, 2045 तक।
2045 तक का जो लक्ष्य है हमारा, ये है जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का। वैसे भी आपको पता है कि हमारे यहाँ अभी जनसंख्या एक हिसाब से अगर देखा जाए तो वैसे भी हल्की हल्की अगर देखेंगे तो हम लोग कम हो रही है एक हिसाब से, ठीक है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो हमारे यहाँ जो युवा हैं ये बहुत ज़्यादा हैं, ठीक ठाक हैं। तो आने वाले टाइम में हमें जनसंख्या जो है स्थिरता प्राप्त करने का बस सीधा सा मतलब इतना आप ये जान लीजिए कि हमारी जनसंख्या एक हिसाब से अगर देखी जाए कांस्टेंट फॉर्म में होनी चाहिए, ना आने वाले दस साल में वो ज़्यादा बढ़ पाएगी और ना घट पाएगी। इस टाइप से हमें देखना है, क्योंकि घटना भी जनसंख्या ये एक चिंता का विषय होता है, घटना भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा बढ़ना भी नहीं चाहिए, हमें स्थिर जनसंख्या लेके चलना है। तो ये हमारा जो लक्ष्य है प्राप्त करने का, ये दो हज़ार पैंतालीस तक का है, ठीक है। अब हम कुछ प्रमुख आंकड़े देख लेते हैं जो दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार ग्यारह में जारी हुए थे। कुछ प्रमुख आंकड़ों पे हमारी नज़र पड़नी चाहिए। वन लीनियर के फॉर्म में है, आप जस्ट ये परसेंटेज या डेटा याद याद कर लीजिएगा, ठीक है। अंतिम आंकड़ा जो दो हज़ार जनगणना हुआ था दो हज़ार ग्यारह का, ये आपका जारी किया गया था बीस अप्रैल दो हज़ार तेरह को। बीस अप्रैल दो हज़ार तेरह को दो हज़ार ग्यारह का जनगणना का आखिरी डेटा जारी किया गया था। अगला पॉइंट है कुल जनसंख्या, ये देख लीजिए इतना कुल जनसंख्या है एक सौ इक्कीस जीरो पाँच उनहत्तर पाँच सौ तिहत्तर। ऐसे आप याद कर सकते हो फ़ोन नंबर की तरह, एक सौ इक्कीस जीरो पाँच उनहत्तर पाँच सौ तिहत्तर। दो तीन बार बोलोगे अपने आप याद हो जाएगा, एक सौ इक्कीस जीरो पाँच उनहत्तर पाँच सौ तिहत्तर। अब जिसमें पुरुष परसेंटेज जो है ये इक्यावन दशमलव चार सात है, यानी कि लगभग साढ़े इक्यावन परसेंट है, और जो महिला परसेंटेज है ये अड़तालीस परसेंट है। फिर से बोल रहा हूँ, इक्या साढ़े इक्यावन पुरुष हैं और साढ़े अड़तालीस महिलाएं हैं। इनका जनसंख्या आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको जस्ट परसेंटेज ही याद रखना है। कितना पुरुष है? साढ़े इक्यावन। कितनी महिलाएं हैं? साढ़े अड़तालीस। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, विश्व की कुल जनसंख्या का सत्रह परसेंट, सत्रह, साढ़े सत्रह परसेंट हमारे भारत में अकेले रहती है। मतलब विश्व की कुल जनसंख्या का हमारे यहाँ जो जनसंख्या है वो सत्रह दशमलव पाँच परसेंट पड़ता है, यानी कि साढ़े सत्रह परसेंट जनसंख्या अगर सौ पूरे विश्व में रहती है तो साढ़े सत्रह इसकी हमारे यहाँ अकेले खुद के भारत में रहती है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए जनसंख्या घनत्व। तो जो दो हज़ार डेट, दो हज़ार ग्यारह में जो डेटा जारी हुआ था उसमें एक किलोमीटर में कितने लोग हैं? तीन सौ बयासी, यानी कि एक किलोमीटर में भारत में अगर कोई ज़मीन है, भारत की बात हो रही है, तो वहाँ पे एक किलोमीटर में कितने लोग हैं? एक सौ बयासी लोग हैं। लिंगानुपात की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे एक हज़ार लड़कों पे आपका नौ सौ तैंतालीस लड़कियाँ पढ़ती हैं। भारत में लिंगानुपात याद रखना दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण डेटा है, एग्जाम में पूछ सकता है। भारत में एक हज़ार लड़कों पे नौ सौ तैंतालीस लड़कियां हैं। साक्षरता जो है यहाँ पे तिहत्तर परसेंट है। कितना है? तिहत्तर परसेंट है। देखिए ये तीनों ही बहुत महत्वपूर्ण डेटा है, मैंने यहाँ पे लगा दिया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये ऐसा डेटा है कि आपको एग्जाम में भूल जाएगा, ये भी मैं गारंटी करता हूँ। ये ऐसा डेटा है कि अगर आपने इसको ध्यान से यहाँ पे आके खोल कर नहीं देख लिया आज, तो ये आपके एग्जाम में भूल जाएगा, क्योंकि नौ सौ बारह देगा, ऐसे दे देगा, और नौ सौ तैंतालीस दे देगा, तो ये नौ सौ बारह वाला मार के आप इस पर चले आओगे।
ये जबकि ये लिंगानुपात का डेटा आपको देगा, इसे 943 दे देगा और इधर 912 दे देगा। अब आपको क्या लगा कि ये 912 कुछ फैमिलियर लग रहा है, यानी कि ये यूपी वाला है ना, तो ये फैमिलियर लगेगा तो इस पर मार के भागाओगे, और जबकि सही क्या होगा, 943 सही होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान देना, मिसमैच नहीं होना चाहिए, अदरवाइज मिसमैच करके ही एग्जाम में वो देगा कि आपका ऑप्शन लगभग ऐसा लगे कि ये सही है और ये सही है, आपसे गलती हो जाए, और जबकि वो क्वेश्चन आपको आ रहा होगा, तो याद कर लेना दोस्तों, ठीक है। अगला पॉइंट है शिशु लिंगानुपात। शिशु लिंगानुपात जो है ये भारत में अगर शिशु लिंगानुपात की बात करेंगे तो ये 919 लड़कियां हैं एक हज़ार लड़कों पे शिशु के अनुसार, ठीक है। नगरीय जनसंख्या हमारे यहाँ इकतीस दशमलव दो परसेंट बहुत कम है। सोचिए पूरे भारत में अभी मात्र और मात्र इकतीस परसेंट शहर हैं, बाकी सब गांव है। ऐसे हम लोग डेवलप कर रहे हैं, बताइए, ठीक है। यानी कि बहुत ज़्यादा अभी ग्रामीण जनसंख्या हमारे यहाँ रह रही है, बहुत ज़्यादा हमें विकास करने की ज़रूरत है दोस्तों, ठीक है। अगर हमें डेवलपमेंट कंट्री बनना है तो नगरीय जनसंख्या भी मात्र इकतीस है, तो कम से कम पचास प्लस कम से कम हमें करना है फटाफट, ठीक है। फटाफट तो होगा नहीं, कोई एग्ज़ाम नहीं है कि दो तीन महीने का काम है ये, हालांकि हो सकता है हम लोग डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, ठीक ठाक रेट से बढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल चाइना जिस हिसाब से बढ़ रहा है उसका तो हम मुकाबला अभी भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। पूर्ण साक्षर राज्य जो है ये है आपका केरल, पूर्ण साक्षर राज्य केरल है, ध्यान देना, पूर्ण साक्षर राज्य अगेन बोल रहा हूँ केरल है। ग्रामीण जनसंख्या जस्ट आप इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये अड़सठ दशमलव आठ मिल जाएगा, याद कर लेना, फिर से बोल रहा हूँ अड़सठ दशमलव आठ ग्रामीण जनसंख्या, ओके। सबसे कम जनसंख्या देखिए दोस्तों सिक्किम में है, कहाँ पे है? सिक्किम कम, यानी कि ये लास्ट में कम आ रहा है ना, तो इसलिए सबसे कम जनसंख्या कहाँ पे है? सिक्किम में है। सिक्किम में कम आपको याद रखना है, कोड कर लेना है, कम कम कम, यानी कि सिक्कम, ठीक है, कम है यहाँ पे। अगला पॉइंट देखिए ये है टोटल। टोटल में अगर हम बात करेंगे, यानी कि अगर हम केंद्र शासित प्रदेश और हम राज्य की भी बात करेंगे, इन दोनों में सबसे कम किस में है, तो ऑब्वियस ही बात है केंद्र शासित प्रदेश के लक्षद्वीप में सबसे कम जनसंख्या रहती है। ये दोस्तों अलग पॉइंट से आप याद कर लेना, ठीक है। सबसे ज़्यादा जब पूछेगा कि किन किस राज्य में या फिर केंद्र शासित प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या रहती है, तो वहाँ पे अगर सिक्किम भी देगा और लक्षद्वीप देगा तो आपको लक्षद्वीप मार के आना है, आना है, क्योंकि केंद्र और राज्य दोनों पूछ लिया है, तो आपका सिक्किम वहाँ पे आंसर नहीं होगा, लक्षद्वीप आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन ऐसे घुमा देगा तो आप भी घूम जाओगे, घूमना नहीं है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, दशकीय वृद्धि दर कितनी है। दशकीय वृद्धि दर यानी कि 10 साल में जनसंख्या कितने हिसाब से बढ़ रही है, ये आपके 17.7 के हिसाब से बढ़ रही है, यानी कि पिछली बार अगर 100 थी तो इस बार 10 साल के बाद में 117 हो जा रही है, कुछ इस रेट से बढ़ रही है। दशकीय वृद्धि कितनी है, 17.7% के हिसाब से बढ़ रही है। और वार्षिक की जब हम बात करेंगे तो 1.64 के हिसाब से बढ़ रही है। वार्षिक वृद्धि हमेशा कम होती है, बहुत कम होती है दशकीय वृद्धि के कंपेरिजन में, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, दशकीय वृद्धि दर ऋणात्मक कहाँ पे हुई थी। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये मेरी तरफ से याद कर लेना, ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है।
दशकीय वृद्धि दर कहाँ पे सबसे कम हुई थी, किस राज्य में? तो ये आपका नागालैंड में हुई थी। वैसे हर जगह बढ़ी थी लेकिन कम कहाँ पे हुई थी, इसलिए आपको याद रखना है कि दशकीय वृद्धि दर नागालैंड में कम हुई थी। ये नाग आया और अंडे खा गया, यानी कि जितने बच्चे थे वहाँ पे सबको खा गया, यानी कि नागालैंड में सबसे कम वृद्धि हुई थी। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, अनुसूचित जन, अनुसूचित जाति। अनुसूचित जाति पूरे देश में 16.6% है और हम अनुसूचित जनजाति की बात करेंगे यानी कि ट्राइब्स की बात करेंगे यानी कि एसटी की बात करेंगे तो ये 8.6% है। अनुसूचित जनजाति, अगेन ध्यान देना दोस्तों, ये हाफ है एकदम से। अनुसूचित जाति अगर 16.6% है तो इसका, इसका हाफ कर लो, ठीक है, लगभग लगभग उतना ही आ रहा है। अनुसूचित जनजाति 8.6%, 16 का 8 हाफ हो गया अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में कोई भी एससी नहीं रहती है। किस राज्य में एससी जनसंख्या नहीं रहती है? ऑप्शन दे देगा नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, कोई मिजोरम, सिक्किम, इस टाइप से कुछ दे देगा। तो पूर्वी जब देगा तब आपको पूर्वी राज्य ही देगा, ऐसा नहीं कि उसमें बिहार डाल देगा और फिर हरियाणा डाल देगा ना। जब देगा तो आपको कंफ्यूज करने के लिए ही देगा, वो पूर्वी राज्य सब भर देगा। ठीक है, नागालैंड, ये तुम्हारा आसाम दे देगा, अरुणाचल प्रदेश दे देगा, कई सारे राज्य दे देगा वहाँ पे, तो कंफ्यूज नहीं होना है। नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में कोई भी एससी नहीं रहती है, ऐसे ही हरियाणा और पंजाब में कोई एसटी नहीं रहती है। तो दोस्तों अगर हम एससी की बात करेंगे, एससी की बात करेंगे तो हमें पूर्वोत्तर भारत में जाना है, अगर हम एसटी की बात करेंगे तो हमें ये हरियाणा और पंजाब वाला एरिया आना है। ठीक है, एसटी कहाँ पे नहीं है? हरियाणा पंजाब में, और एससी कहाँ पे नहीं है, यानी कि पूर्व में जाएंगे हम तो नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, केंद्र शासित प्रदेश में थोड़ा सा डेटा हम देख लेते हैं। केंद्र शासित प्रदेश का डेटा देखना जरूरी है क्योंकि राज्य स्तर पे हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं। कभी-कभी मैं भी अगर एग्जाम में घुमा दे और केंद्र का पूछ ले तो बच्चे वहीं पे कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि केंद्र का जल्दी कोई पढ़ता ही नहीं है। आप थोड़ा सा पढ़ लो, केंद्र में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको मैं यहाँ पे रखा हूँ, थोड़ा ही डेटा है, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है। देखिए दोस्तों, अगेन वही मैं बात कर रहा हूँ कि लक्षद्वीप और अंडमान में कोई एससी नहीं रहता है। नो एससी कहाँ पे? लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार में। और दिल्ली, चंडीगढ़, पुडुचेरी में कोई एसटी नहीं रहता है। कहाँ नहीं रहता है? दिल्ली, चंडीगढ़, पुदुचेरी में। दोस्तों बहुत लोगों को पुदुचेरी कहाँ है नहीं पता होगा। दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि पुदुचेरी कहाँ पे अवस्थित है। जो सही से बता देगा उसको मैं समझूंगा कि उसका ज्योग्राफिकल एरिया यानी कि भौगोलिक क्षेत्र जो होता है उसका कमांड उस पर ठीक ठाक है। आपको बिना गूगल किए पुदुचेरी बताना है कहाँ पे पड़ता है। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पे है? तो सर्वाधिक जनसंख्या आपका, अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करेंगे दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर से बोल रहा हूँ ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ये पकड़ लेना, सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पे है। ऐसे क्वेश्चन में देगा सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित में से कहाँ पे है, निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या है, तो वहाँ पे उत्तर प्रदेश दे देगा। भैया मार के चले आएंगे बहुत बच्चे बिना ध्यान दिए कि क्वेश्चन में केंद्र शासित प्रदेश पूछ लिया है, और जबकि दिल्ली भी ऑप्शन में देगा, ध्यान देना दिल्ली भी ऑप्शन में दे देगा और उत्तर प्रदेश के उत्तर उत्तर प्रदेश पर मार के बच्चे चले आएंगे। ध्यान देना दोस्तों, आपको ये गलती नहीं करनी है। जब केंद्र शासित पूछेगा तो आपको दिल्ली मार के आना है, और जब निम्नलिखित में से किन राज्य में पूछेगा तो उत्तर प्रदेश मार के आना है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट है न्यूनतम जनसंख्या कहाँ पे है, तो आपका लक्षद्वीप में है। अगेन बात हो रही है केंद्र शासित प्रदेश की। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ पे है, तो भैया सिंपल सी बात है, जहाँ पे लोग ज़्यादा रहेंगे वहीं पे घनत्व होगा, यानी कि ये आपको याद करना पड़ेगा ही नहीं, क्योंकि दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है और यहीं पे लोग ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। और अंडमान निकोबार में सबसे कम लोग रहते हैं, क्योंकि वहाँ पे सांप रहता है, वहीं पे वो अंडा देता है, उसके अंडे के पास कोई नहीं जाता है, यानी कि सर्वाधिक जन जन जनघनत्व जो है वो कहाँ पे कम है, अंडमान निकोबार में है। लेकिन ध्यान देना, अगर जनसंख्या की बात करेगा तो लक्षद्वीप में कम है, और जनघनत्व की बात करेगा तो अंडमान में कम है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ पे है, तो ये पुदुचेरी में है। कहाँ पे है लिंगा लिंगानुपात? पुदुचेरी में है। और सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो आपका लक्षद्वीप है, 91.8% सर्वाधिक साक्षरता वाला है। दोस्तों यहाँ पे गलती फिर से बच्चों से होगी, वो दिल्ली मार के चले आएंगे जो कि गलत होगा, ठीक है। सर्वाधिक साक्षर कौन सा है, लक्षद्वीप है। अगला पॉइंट देखिए, न्यूनतम सर्वाक्ष साक्षर कौन सा है, तो ये आपका दादर नगर हवेली न्यूनतम साक्षर है, ठीक है। कौन सा है? दादर नगर हवेली न्यूनतम साक्षर है, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों, अब ये डेटा आ रहा है और ये डेटा I think आप बहुत सारी बुक्स में देखते होंगे, और मैंने यहाँ पे लिख दिया है वैसे सर्वाधिक जनसंख्या वाला पांच राज्य, पांच पांच राज्य मैंने लिखा हुआ है, क्योंकि लगभग मैंने बताया था कि आपको तीन तीन क्रमागत चीज़ें याद रखनी होती है। आप शुरू के तीन क्रमागत चीज़ें याद कर लीजिए तो वो आपको फिर एग्ज़ाम टाइम में उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग में करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तीन चीज़ें कम से कम आपको याद होनी चाहिए, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि आपको चार पाँच याद होनी चाहिए। तो जैसे जनसंख्या हो गया, ठीक है, जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है ये हो गया, इस टाइप से आपको चीज़ें याद रखनी है। तो यहाँ पे मैंने डेटाज लिख रखे हैं। दोस्तों मैं ये वीडियो लगभग दो तीन बजे रात में शूट कर रहा हूँ, तो एनर्जी काफ़ी लॉस हो चुकी है, मेरी आवाज़ से आपको लग रहा होगा। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा वीडियो को मैं और लंबा करूँ। ये डेटा आप देख लीजिए, ये डेटा मैं यहाँ पे स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। अगर हम न्यूनतम जनसंख्या की बात करेंगे तो मैंने बताया था ऊपर सिक्किम में सबसे कम है। न्यूनतम साक्षर कौन है? न्यूनतम साक्षर मतलब यहाँ पे कहाँ पे सबसे ज़्यादा गंवार रहते हैं? भाई गंवार कहना थोड़ा उचित नहीं होगा, लेकिन बिहारी भाषा आ गई ना यहाँ पे, ये बिहार देख के मैंने गंवार बोला, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा गंवार कहाँ पे रहते हैं? बिहार में रहते हैं। सर्वाधिक साक्षर कहाँ पे हैं? तो ऑब्वियस सी बात है केरल में है, ठीक है। पूर्ण साक्षरता का इसको दर्जा प्रदान है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व तो कहाँ पे है? तो बिहार में है। यहाँ पे लोग कम कम साक्षर हैं तो यहाँ पे जनसंख्या घनत्व तो ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो बिहार यहाँ पे नंबर एक पे है जनसंख्या घनत्व के मामले में। और इसका ये डेटा, ये जो आंकड़ा आप देख रहे हो ग्यारह सौ छः, ये भी आप याद कर लेना, ठीक है। ग्यारह सौ छः लोग रहते हैं एक किलोमीटर के रेंज में। अगला पॉइंट है सर्वाधिक लिंगानुपात की बात करेंगे तो पूर्ण साक्षर होते हुए भी केरल सर्वाधिक लिंगानुपात में सबसे आगे है, ये चीज़ें ध्यान रखना।
भूल जाता है एग्जाम में, केरल में सर्वाधिक लिंगानुपात है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि साक्षर है, लगभग लगभग इक्वल होना चाहिए, लेकिन साक्षर होते हुए भी सर्वाधिक लिंगानुपात किसमें है, केरल में है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश में है, एकदम से चाइना के बॉर्डर पे है और वहाँ पे हमेशा कुछ ना कुछ चाइना की झड़प लगी रहती है। और क्या है कि वहाँ पे डेवलपमेंट बहुत कम हो पाया है, कई सारे पहाड़ी एरिया हैं, दर्रे वगैरह हैं, तो वहाँ पे डेवलपमेंट बहुत कम हो पाया है, ठीक है। तो वहाँ पे लोग कम रहते हैं, यानी कि जनसंख्या घनत्व तो इसलिए वहाँ पे कम रहती है। न्यूनतम लिंगानुपात की बात करेंगे तो हरियाणा, हरियाणा में, हरियाणा में न्यूनतम लिंगानुपात है, ठीक है। यहाँ पे जो लगभग बराबरी है वो ठीक ठाक है जहाँ तक। अच्छा, जो न्यूनतम लिंगानुपात है और मैक्सिमम लिंगानुपात है, इसका मतलब तो यही ना हुआ जहाँ तक मुझे लग रहा है कि सर्वाधिक लिंगानुपात मतलब जो तुलना है वो सर्वाधिक है, और न्यूनतम लिंगानुपात का मतलब ये होता है जो तुलना है लड़के और लड़कियों में वो काफ़ी कम है, यानी कि बराबरी है लगभग लगभग। तो हरियाणा में आप ऐसे ही गेस कर सकते हो, ठीक है। बाकी कुछ और होता होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, ठीक है। सर्वाधिक, अच्छा मैंने ये डाउट क्यों किया, क्योंकि आपको पता है कि हरियाणा क्या है, हरियाणा एक पुरुष प्रधान राज्य है। क्योंकि मैंने बहुत ऐसी कहानी सुनी है कि वो जैसे दंगल मूवी आई थी, उसमें दो बच्चियों को बढ़ने नहीं देते हैं लोग, उसका पिता समझता है उसको, वो आगे बढ़ाता है। यानी कि अगर आप देखोगे तो पुरुष प्रधान है, फिर भी यहाँ पे न्यूनतम लिंगानुपात है, यानी कि बराबरी लिंगानुपात के हिसाब से अगर देखेंगे तो ठीक ठाक है यहाँ पे। अगला पॉइंट देखेंगे दोस्तों, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या हिमाचल प्रदेश में है। कोई उम्मीद नहीं कर सकता है, ये परसेंटेज फॉर्म है, फिलहाल ध्यान देना ये परसेंटेज फॉर्म है। अगर हम परसेंटेज में देखेंगे सर्वाधिक ग्रामीण कहाँ पे हैं तो ये आपका हिमाचल में हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम सर्वाधिक कम ग्रामीण देखेंगे तो ऑब्वियस ही बात है कि साक्षर है और ठीक ठाक यहाँ पे नगर विकसित हो चुका है, तो ये अपना गोवा है, छोटा सा सिटी है। अब छोटा सा सिटी है, साक्षर है, तो ऑब्वियस ही बात है। अब साक्षर में मतलब ये समझ समझ लो कि नंबर एक पे है, लेकिन साक्षर ठीक ठाक रेट पे है, ठीक है। तो यानी कि गोवा सबसे छोटा है, तो यहाँ पे नगर ठीक ठाक डेवलप हो गया है, ग्रामीण जनसंख्या कम है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या कहाँ पे है, तो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या आपका महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में सर्वाधिक नगर है भाई, माया नगरी है, मुंबई सिटी है ना, तो वहाँ पे सर्वाधिक नगर है। न्यूनतम नगर कहाँ पे है? सिक्किम में है, है ना। इसके बाद में आ, सर्वाधिक अनुसूचित जाति किस राज्य में है? मैंने बताया था अभी, लगभग लगभग उत्तर प्रदेश में है, लगभग सोलह दशमलव छः परसेंट यहाँ पे पूरी जनसंख्या का एस सी यहाँ पे रहता है। अगला पॉइंट है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति, मैंने बताया था उसको हाफ कर देना, ठीक है। वैसे यूपी की मैं बात कर रहा था, यूपी में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति कहाँ पे है, और अगर हम पूरे देश में बात करेंगे तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति कहाँ पे, यानी कि एसटी सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा एसटी है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, सर्वाधिक अनुसूचित जाति कहाँ पे है परसेंटेज के हिसाब से, तो ये आपका पंजाब है। ध्यान देना दोस्तों, ये पंजाब और ये उत्तर प्रदेश, इन दोनों में गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जब बात करेगा परसेंट परसेंटेज के हिसाब से तो ये आपका पंजाब होगा, लेकिन जब जनसंख्या की बात करेगा तो आपका यूपी आएगा, ठीक है। ऐसे ही ऐसे ही आपको सारी चीज़ें याद करनी है, न्यूनतम दस की है, न्यूनतम सर्वाधिक दस की है। फिलहाल हम थोड़ा सा यहाँ पे आते हैं, ये देख लीजिए लास्ट पॉइंट है आपका, एनर्जी बिल्कुल लॉस हो चुकी है, जैसे बैटरी डिस्चार्ज होता है ना, वही हाल हमारा हो गया, जुबान भी लड़खड़ा रही है। तो ये सर्वाधिक पुरुष साक्षरता आपका केरल मिजोरम में है, सर्वाधिक पुरुष और महिला साक्षर केरल नंबर एक पे है।
ध्यान देना दोस्तों, केरल पुरुष और महिला दोनों में साक्षरता के परसेंटेज के हिसाब से नंबर एक पे है। न्यूनतम पुरुष साक्षरता और महिला साक्षरता आपका बिहार में है। अगर हम पुरुष की बात करेंगे न्यूनतम साक्षरता तो बिहार में है, और महिला की न्यूनतम बात करेंगे तो ये आपका राजस्थान में है। देखिए यहाँ पे मैंने लिख रखा है, ये मेल है और ये फीमेल है। फीमेल में अगर हम न्यूनतम साक्षरता की बात करेंगे तो ये राजस्थान, नंबर दो पे अरुणाचल प्रदेश, और इसमें मेल की बात करेंगे तो नंबर एक पे बिहार, नंबर दो पे अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, कुछ ऐसा ही यहाँ पे मैंने कोड लगा रखा है। ये जो मैक्सिमम मिनिमम, ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा है इसको आप देख लीजिए। मिनिमम लिंगानुपात आपका हरियाणा और पंजाब में है। मैंने ऊपर बता भी दिया था कि मिनिमम लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात कहाँ पे, हरियाणा और पंजाब में है दोस्तों। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया था इसलिए मैंने यहाँ पे रख दिया, भल से वो पीसीएस का एग्जाम हो, लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये मिनिमम शिशु लिंगानुपात आपका हरियाणा और पंजाब में है। तो I think ये कंटेंट आपका रेडी हो चुका है। जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए होगा आप लोग फटाक से व्हाट्सअप कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। किसी किसी को तो डाउट होता है, सर जी आप पीडीएफ भेजोगे पैसे देने के बाद, मेरे भैया पैसा ले लेंगे तो क्या पीडीएफ नहीं देंगे क्या, इतना भी मतलब, इतना भी मत समझो यार। ठीक है, तो जिनको चाहिए होगा फटाक से उनको आप लोग व्हाट्सअप कर देना। कोई क्वेरी हो, कोई समस्या हो, प्रॉब्लम हो तो भी व्हाट्सअप कर देना। मिलते अगली वीडियो में, अपना ध्यान रखना। जय हिंद।